क्या आप भी यूज करते हैं I am fine जब आपसे कोई पूछता है हे how are you या फिर कुछ भी ऐसी चीज जिसमें आपको अपने बारे में बताना है? Well if the answer is yes, तो ये वीडियो आपको सिखाने वाली है कि इस बोरिंग I am fine को छोड़ के कितनी सी ऐसी चीजें हैं जो आप अंग्रेजी में, इंग्लिश के अंदर यूज कर सकते हैं और अच्छे से जवाब दे सकते हैं and you will be a fluent and impressive speaker. Well if you want to know तो इस वीडियो को पूरा देखना। Let's begin. So the first one is so so. देखो आप इसको इंग्लिश में कैसे यूज कर सकते हो जब भी आपको रिप्लाई देना या बताना है कि भाई मैं ठीक ठाक हूं या जो भी आपको बताना है। सबसे पहले तो इसका मतलब समझ लो होता है क्या। इसका मतलब होता है ठीक ठाक होना। जैसे मैं बोल दूं अरे भाई मैं ठीक ठाक हूं, मैं किसी और से पूछता हूं अरे कैसे हो, और वो बोलता है हाँ बस ठीक ठाक है भाई, बस चल रही है, कट रही है ज़िंदगी। तो सिंपल ठीक ठाक को हम इंग्लिश में बोलते हैं सो सो। जैसे सेंटेंस बनाते हैं, आपने पूछा hey Ankit how are you, और मैं बोलता हूँ well I am so so. इसका मतलब क्या है, बस ठीक ठाक है, कुछ ना कुछ तो बुरा हुआ है, पूछ लेना सामने वाले से। So the second one is can't complain. देखो कांट कंप्लेन का मतलब होता है कि भाई ऐसे सिचुएशन में हूं कि कंप्लेन नहीं कर सकता। अब कांट कंप्लेन आप खुद से समझ समझदार हैं कि इसको इस इंग्लिश में कैसे यूज करना है। जैसे मैं बोल दूं वेल I can't complain, जिस किसी ने बोला hey Ankit how are you, और मैं बोलता हूं वेल I can't complain. इसका मतलब क्या है, सिचुएशन ठीक ठाक ही है, ज़्यादा मतलब ऐसी नहीं है कि भाई मैं अपने आप को फाइन बोल दूं या फिर सो सो बोल दूं या फिर जो नेक्स्ट अब आप सीखने वाले हो वो बोल दूं, मतलब भैया I can't complain, ठीक चल रहा है बस अपना ठीक है, ठीक है। तो I can't complain को भी आप यूज कर सकते हैं। Third one is over the moon. देखो आप हमेशा ये नहीं बोल सकते कि भाई सो सो ठीक ठाक हूँ या फिर कांट कंप्लेन, ये पॉजिटिव भी है नेगेटिव दोनों ही बोल सकते हैं, नो इश्यूज। लेकिन आप हमेशा ये नहीं बोलेंगे ना भाई I am fine, well I am so so, I can't complain. आप कभी ना कभी तो ये बोलेंगे भाई जबरदस्त हैं, मतलब ओवर the moon, ऐसा लग रहा है जैसे तो मैं मतलब इस चांद के ऊपर हूं, मतलब मेरे को ऐसा प्रतीत हो रहा है कि भाई सब मजे हैं मेरी जिंदगी में। तो इसको बोलेंगे ओवर the moon, जैसे मैंने बताया था। तो ओवर the moon का मतलब होता है कि जबरदस्त जिंदगी, झकास, नंबर वन। तो सिंपल आप यूज कर सकते हैं well I am over the moon. अगर किसी ने पूछा हे अंकित, आप अपना नाम लगा लो, हे डैश आपका नाम, ठीक है, हे खालिस्तान आपका नाम लगा दो, कैसे हो आप, और आप बोलते हो well I am over the moon. इसका मतलब क्या है कि भाई जबरदस्त जिंदगी चल रही है, मजे आ रहे हैं। The fourth one is on the top of the world. किसी ने पूछा भाई कैसे हो मनीष, और मनीष बोलता है अरे भाई साहब अपनी तो जिंदगी ऐसी है ना, झकास जबरदस्त। अब झकास को आप एक और बोल सकते हैं, नन सच बोलते हैं, नन सच का मतलब होता है झकास। तो अब हम आते हैं भाई on the top of the world का मतलब क्या होता है। देखो ये भी आपने सीख लेना नन सच। और देखो ये मतलब on the top of the world बताने से पहले मैं एक चीज छोटी सी बोलना चाहता हूँ। अगर आप हमारी फाइव मास्टर क्लासेस हैं जो Spoken English के लिए बिल्कुल फ्री हैं, अगर आप सीखना चाहते हो अंग्रेजी, वेल अगर यहाँ तक आप वीडियो देख के आए हैं तो सिंपल सी बात है भाई आप सीखना चाहते हो अगर आपको फाइव मास्टर क्लासेस चाहिए ना तो यहाँ पर आपको आ, इसी वीडियो के, अगर आप ये वीडियो youtube पर देख रहे हैं तो सिंपल आपको डिस्क्रिप्शन में जाके ना लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करो, फॉर्म को फिल करो and you can get all those five master classes. अगर आप इंस्टा पे देख रहे हैं तो बायो में आपको लिंक मिलेगा, फेसबुक पर भी बायो में ही मिलेगा आपको लिंक। तो सिंपल फाइव मास्टर क्लासेस को ज्वाइन कीजिए और आप बन सकते हैं एक अच्छे इंग्लिश स्पीकर। अब आते हैं अपने on the top of the world पे। जैसे आपने पूछा हे अंकित व्हाट्सअप, तो मैं बोलता हूँ well I am over the moon. ये तो पिछले वाला था, बात है इस पे <laughs> आप भी ना पता नहीं कहाँ कहाँ चले जाते हो। देखिए मैं चला जाता हूँ, खैर आ जाते हैं पॉइंट पे। इसको बोलते हैं on the top of the world. जैसे मैं बोल दूं well I am on the top of the world. अब देखो ये बॉडी लैंग्वेज भी यूज कर रहे हैं, ऐसा नहीं I am on the top of the world, no no this is wrong. Your body language is not showing that you are on the top of the world. So point is when you want to say कि भाई मजेदार जिंदगी है, जबरदस्त जिंदगी है, तो सिंपल बोल दिए I am on the top of the world. So guys hope ये चारों की चारों या पांचों की पांचों चीजें आपको पसंद आई। अगर पसंद आई तो सिंपल लाइक कर दो, अपने चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन अगर आपने अब तक हमारी फाइव मास्टर क्लासेस जो इंग्लिश के ऊपर बिल्कुल फ्री हैं नहीं ज्वाइन करी हैं या नहीं पाई हैं, नहीं ली हैं, तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी, या फिर कहते हैं ना आप अंग्रेजी बोलने से दूर जा रहे हैं, आप कभी नहीं बोल पाएंगे अगर आपने वो पांच क्लासेस नहीं ली हैं। अभी लीजिए बिल्कुल फ्री, यहीं कहीं ना कहीं या तो बायो में या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको मिलेगा link. Thank you so very much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।